के लिए लेकर आया हूँ vivo की तरफ से एक और नया स्मार्टफोन जो लेटेस्ट लॉन्च कर दिया vivo ने इंडिया के अंदर टी सीरीज़ में टी वन एक्स। तो इस वीडियो में मैं इसकी unboxing करके आपको बताऊंगा दोस्तों vivo के जो टी सीरीज़ के तीन स्मार्टफोन्स थे, अब उनके बाद दोस्तों ये चौथा स्मार्टफोन कैसा है कैसा नहीं, क्या बढ़िया है या फिर नहीं, आपको ख़रीदना चाहिए या नहीं। तो वीडियो को दोस्तों एंड तक ज़रूर देखिएगा और एक लाइक भी ज़रूर कर दीजिए। वैसे इसका प्राइस है दोस्तों ट्वेल्व थाउजेंड, ये आपको मिल जाएगा बारह हज़ार में। इसी
अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकल।
चलिए देखते हैं दोस्तों vivo T1X के साथ आपको बारह हज़ार में क्या-क्या मिलता है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले तो यूज़र मैनुअल मिलते हैं मिनी बॉक्स के अंदर। इसके बाद सिंपल ट्रांसपेरेंट कवर दिया गया है। इसके बाद मिल जाता है फ़ोन एक रैपर के अंदर। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। एक टाइप सी केबल दी गई है, लेंथ और क्वालिटी इस केबल की आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है, तो क्वालिटी वाइज केबल काफ़ी अच्छी है। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जिसके अंदर दोस्तों आपको आउटपुट मिलता है नाइन वोल्ट टू एम्पियर का। तो इसके अंदर दोस्तों आपको जो चार्जर मिल जाता है वो फास्ट मिल जाता है, एटीन what का, अट्ठारह वॉट का दिया गया है। तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं दोस्तों रेट के हिसाब से आपको काफ़ी बढ़िया ही मिल जाते हैं। चार्जर भी फास्ट है, कवर भी है, टाइप सी केबल भी दी गई है, तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। आजकल तो बहुत से फ़ोन्स के साथ चार्जर भी नहीं आ रहा, तो दोस्तों ये चीज़ भी अब देखने को मिल जाती है बारह हज़ार के बजट फ़ोन में भी दूसरी कंपनीज़ के अंदर, तो वो चीज़ इसके अंदर आपको देखने को नहीं मिलती। चलिए बात कर लेते हैं हम दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो दोस्तों vivo T1X के अंदर जो आपको डिज़ाइन मिलता है वो बहुत ही ज़्यादा कमाल का आपको मिल जाता है। कैमरे का मॉड्यूल तो थोड़ा सिंपल ही है, इस तरीके का आपने देख रखा होगा टी वन फाइव जी के अंदर, तो दोस्तों वैसे ही है, लेकिन इसके अंदर आपको जो बैक पैनल मिलता है वो इस तरीके का है दोस्तों, आपको ग्लास डिज़ाइन देखने को मिलता है बिल्कुल। हालांकि है इसमें प्लास्टिक ही, लेकिन दोस्तों इसके अंदर आपको जो है एक थोड़ा सा ग्लास लुक दिया गया है, जिस वजह से दोस्तों इसका डिज़ाइन जो है बैक पैनल का बहुत ही ज़्यादा कमाल का लगता है। कलर्स के इफेक्ट जो है काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलते हैं आपको। जब आप इस फ़ोन को मूव करते हैं तो ये ब्लू कलर का इफेक्ट जो है काफ़ी बढ़िया लगता है। यहाँ पे आप देखेंगे दोस्तों इस फ़ोन को आपको ऐसा लग रहा होगा ग्लास बैक पैनल है, लेकिन प्लास्टिक के टाइप का है, लेकिन दोस्तों आपको जो है लुक वाइज तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। तो मुझे पर्सनली दोस्तों काफ़ी इंप्रेसिव डिज़ाइन लगा। vivo के फ़ोन्स के डिज़ाइन दोस्तों हमेशा बढ़िया ही होते हैं, तो उसी तरीके से इसके अंदर भी आपको बहुत ही ज़्यादा कमाल का डिज़ाइन मिल जाता है। टी वन एक्स का डिज़ाइन आपको बहुत ज़्यादा अच्छा दिया गया है T one pro, T one five G की तरह और टी वन फोर जी की तरह। तो दोस्तों ये भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, मुझे पर्सनली इसका डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा। लाइट का जो इफेक्ट है दोस्तों इसके बैक पैनल पे बहुत ही ज़्यादा कमाल का लग रहा है। आपको दोस्तों कैसा लगा इसका डिज़ाइन कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए दोस्तों ऑन कर लेते हैं इसको, देखते हैं इसके अंदर आपको डिस्प्ले की जो क्वालिटी मिलती है वो कैसी दी गई है। तो डिस्प्ले का साइज़ तो इसके अंदर आपको मिल जाता है दोस्तों सिक्स पॉइंट फाइव इंचज़ के आसपास, तकरीबन साढ़े छः इंच की डिस्प्ले इसके अंदर आपको दी गई है, जो कि एक I P S full H D plus display है। तो डिस्प्ले इसके अंदर आपको सही मिल जाती है फिर भी दोस्तों। बाकी देख लेते हैं डिस्प्ले के जो कलर्स हैं वो कैसे दिए गए हैं, ब्राइटनेस वगैरह अच्छी मिलती है या फिर नहीं। तो दोस्तों इसके अंदर आपको जो यूज़र इंटरफेस मिलता है वो भी देख लेते हैं, इसके अंदर आपको कैसा दिया गया है, चलाने में ये फ़ोन कैसा लगता है। तो सबसे पहले बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में, तो आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। इसके अंदर दोस्तों आपको टिपिकल वैसे ही यूज़र इंटरफेस मिल जाता है vivo के दूसरे स्मार्टफोन्स की तरह।
अब दोस्तों आपको इसका यूज़ इंटरफेस कैसा लगता है, vivo के फ़ोन्स आपको चलाने में कैसे लगते हैं, ये तो आपकी पसंद के ऊपर ही मैटर करता है। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको डिस्प्ले में 90 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट भी दिया गया है, तो चलाने में आपको स्मूथनेस काफ़ी अच्छी मिल जाती है इसके अंदर। ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है, इसके अंदर आपको 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है, तो एक्सपीरियंस जो है थोड़ा स्मूथ हो जाता है दोस्तों फ़ोन को यूज़ करने का। हाँ, अगर 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट होता और भी बढ़िया हो जाता, लेकिन दोस्तों फिर भी रेट के हिसाब से इसके अंदर आपको ये फीचर मिल जाता है, तो ये चीज़ भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अब इसके अंदर दोस्तों आपको एमोलेड डिस्प्ले तो नहीं दी गई, आईपीएस मिलती है, डिज़ाइन मिलता है दोस्तों नॉच वाला, पंच होल कैमरे वाले डिज़ाइन ज़्यादातर आप में भी बहुत सारे लोग कमेंट करके बताते हैं उनको नॉच वाला डिज़ाइन जो है पसंद नहीं आता। आप पंच होल कैमरे वाले डिज़ाइन ज़्यादातर लोगों को अच्छा लगता है, तो वो चीज़ तो इसके अंदर आपको देखने को नहीं मिलती। बाकी दोस्तों डिस्प्ले के जो कलर्स हैं, ब्राइटनेस हैं, वो इसके अंदर आपको अच्छे मिल जाते हैं। तो ओवरऑल दोस्तों क्वालिटी वाइज अगर देखी जाए तो डिस्प्ले सही दी गई है, 90 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट भी है, तो ये चीज़ें बढ़िया है। बाकी दोस्तों इस एंगल से भी करीब से मैं आपको इसका डिज़ाइन दिखा देता हूँ दोस्तों, इस एंगल से तो बहुत ही ज़्यादा कमाल का लग रहा है ये फ़ोन। यहाँ से आप दोस्तों इसका डिज़ाइन देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। सिम की ट्रे इसमें आपको ऊपर की तरफ देखने को मिलती है। चलिए चेक कर लेते हैं कैसी है। तो इसके अंदर दोस्तों आपको ये चीज़ बढ़िया मिल जाती है, आप दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं, तो ये चीज़ तो इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी दी गई है। बाकी दोस्तों लेफ्ट साइड से आप देखेंगे तो इस तरफ प्लेन डिज़ाइन है, कुछ नहीं दिया गया। नीचे की तरफ आपको टाइप सी पोर्ट मिल जाता है, चार्जिंग पोर्ट के साथ दोस्तों आपको हेडफोन जैक, माइक, स्पीकर भी दिया गया है नीचे की तरफ, तो हेडफोन जैक है इसके अंदर, ये चीज़ भी काफ़ी बढ़िया है। राइट साइड से आप देखेंगे दोस्तों तो वॉल्यूम के बटन हैं और पावर का बटन है। फिंगरप्रिंट स्कैनर दोस्तों इसका साइड में है पावर के बटन के अंदर। स्पीड अभी चेक करेंगे दोस्तों कैसी दी गई है इसमें। तो दोस्तों बात करें अब इसके बाद जो है रैम और स्टोरेज को लेकर, तो इसमें आपको दोस्तों दी गई है बारह हज़ार में चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज, तो फोर जी बी रैम मिल जाती है इसके अंदर, sixty four G B internal storage है। बाकी दोस्तों ये फ़ोन आपको चौदह हज़ार के आसपास भी मिल जाएगा, दो हज़ार महंगा, जिसमें आपको छः जी बी रैम मिल जाएगी, एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज। बाकी दोस्तों चौंसठ जी बी में से सत्रह जी बी पहले से यूज्ड है, सैंतालीस जी बी के आसपास इसके अंदर आपको फ्री स्टोरेज दी गई है। रैम एक्सपेंशन का ऑप्शन इसके अंदर आपको दोस्तों मिल जाता है, एक जी बी रैम आप और जो है रैम अपनी एक्सपेंड कर सकते हैं, पाँच जी बी रैम हो जाएगी। इसी के साथ दोस्तों इसके अंदर आपको एंड्रॉइड का इलेवन वर्जन ही मिलता है, ट्वेल्व नहीं दिया गया। उम्मीद करते हैं अपडेट इसके अंदर जल्दी देखने को मिल जाए और ज़्यादा लेटेस्ट वर्जन। बाकी दोस्तों फिंगरप्रिंट स्कैनर की स्पीड आप देखिए, जैसे मैं इसको अनलॉक करता हूँ कुछ इस तरीके से टच करके तो एकदम अनलॉक हो जाता है, स्पीड आपको काफ़ी सही मिल जाती है, इसके अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी। और दोस्तों फेस अनलॉक की भी स्पीड देख लेते हैं, तो फेस अनलॉक की भी स्पीड आपको काफ़ी ज़्यादा फास्ट मिल जाती है। फिंगरप्रिंट स्कैनर, फेस अनलॉक दोनों ही काफ़ी ज़्यादा फास्ट हैं, काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहे हैं। चलिए दोस्तों इसको रीस्टार्ट करते हैं, देखते हैं रीस्टार्ट होने में कितना टाइम लगाता है ये फ़ोन। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको स्नैपड्रैगन 680 प्रोसेसर दिया गया है। अब अगर आप एक थोड़े बहुत हैवी यूज़र हैं, परफॉर्मेंस आपको अच्छी चाहिए, तो वैसे दोस्तों नॉर्मल यूज़ के हिसाब से तो ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। डे टू डे यूज़ के अंदर, मल्टीटास्किंग के अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी। बाकी अगर आपको परफॉर्मेंस की वजह से ही फ़ोन खरीदना है तो दोस्तों आप दूसरे स्मार्टफोन्स भी एक बार चेकआउट ज़रूर कर लीजिएगा। इस बजट में बारह हज़ार के आसपास आपको और दूसरे फ़ोन्स भी मिल जाते हैं जिनके अंदर आपको परफॉर्मेंस और ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। चैनल में काफ़ी सारी वीडियोज़ हैं और दूसरे फ़ोन्स की, एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको बैटरी मिलती है पाँच हज़ार एम एच की, एक दिन का बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको आराम से मिल जाएगा दोस्तों। तो बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाएगा, बैटरी अच्छी दी गई है।
इसी के साथ दोस्तों रीस्टार्ट भी जो है काफ़ी जल्दी टाइम में हो गया, ना बहुत ज़्यादा टाइम लगा ना बहुत ज़्यादा लेट हुआ। तो दोस्तों इस चीज़ में भी दोस्तों ये फ़ोन आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाता है। कुछ एप्लीकेशंस भी ओपन करके मैं आपको दिखा देता हूँ इसके अंदर आपको स्पीड कैसे देखने को मिलती है। तो दोस्तों जैसा मैंने आपको बताया नॉर्मल यूज़ के हिसाब से तो काफ़ी सही है ये फ़ोन। बाकी अगर आपको परफॉर्मेंस की वजह से ही फ़ोन खरीदना है, जैसे आपको गेम वगैरह बहुत ज़्यादा खेलने हैं, तो दोस्तों आप दूसरे स्मार्टफोन्स भी एक बार चेकआउट ज़रूर कर लीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको बैक साइड पर जो मेन कैमरा मिलता है वो मिलता है दोस्तों फिफ्टी एम पी पचास मेगापिक्सल। परफॉर्मेंस जो है दोस्तों कैमरे की आपको अच्छी मिल जाती है इसके अंदर। फोटोज़ की जो दोस्तों क्वालिटी है, डिटेल्स वगैरह है, वो कलर्स वगैरह काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं। इसी के साथ दोस्तों पोर्ट्रेट मोड के अंदर भी एज डिटेक्शन, बैकग्राउंड ब्लर, वो चीज़ें आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती हैं। कैमरे को लेकर ही भी ये फ़ोन दोस्तों मुझे काफ़ी ज़्यादा सही लगा। अब ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं दोस्तों नए vivo T1X के अंदर। इसी के साथ दोस्तों एक चीज़ और ज़्यादा बढ़िया है इसके अंदर, इस फ़ोन में दोस्तों आपको फोर लेयर कूलिंग सिस्टम मिल जाता है। तो दोस्तों जैसे फ़ोन जो है हीट बहुत ज़्यादा होते हैं, ज़्यादातर फ़ोन जो है यूज़ करने में हीट हो जाते हैं बहुत सारे, तो ये चीज़ काफ़ी दिक्कत देखने को मिलती है बहुत सारे लोगों को। तो वो चीज़ इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है दोस्तों। ये जो है इसके अंदर आपको कूलिंग सिस्टम दिया गया है, जिससे दोस्तों ये हीट जो है कम होगा और हैवी यूज़ के अंदर दोस्तों जैसा आप मल्टीटास्किंग ज़्यादा करेंगे तो दोस्तों आपको दिक्कत जो है इसके अंदर हीट होने की कम देखने को मिलेगी। तो दोस्तों कूल डाउन हो जाएगा, ये चीज़ काफ़ी बढ़िया दी गई है इसके अंदर। फोर लेयर कूलिंग सिस्टम मिल जाता है, तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छा है बजट फ़ोन के अंदर। अब ये सारी खूबियाँ कमियाँ हैं दोस्तों vivo T1X में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इस फ़ोन को खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए। देखिए दोस्तों कुछ चीज़ें तो बहुत ही ज़्यादा कमाल की हैं इसके अंदर। एक तो इसके अंदर सबसे बड़ी चीज़ इसके अंदर आपको डिज़ाइन बहुत ज़्यादा बढ़िया दिया गया है, ग्लास लुक लग रहा है तो दोस्तों डिज़ाइन तो बहुत ही ज़्यादा कमाल का है इसका। ये इसकी पहली खूबी है। दूसरी खूबी दोस्तों इसके अंदर आपको बैटरी अच्छी मिल जाती है, चार्जर भी सही दिया गया है। तीसरी खूबी दोस्तों इसके अंदर आपको कैमरा अच्छा मिल जाता है, कैमरे की परफॉर्मेंस भी बढ़िया दी गई है। चौथी खूबी दोस्तों इसके अंदर आपको जो डिस्प्ले मिलती है वो भी सही दी गई है। डिज़ाइन थोड़ा पुराना है, अगर पंच होल होता तो और ज़्यादा बढ़िया हो जाता। बाकी दोस्तों क्वालिटी वाइज डिस्प्ले सही दी गई है, कलर्स ब्राइटनेस काफ़ी अच्छे हैं, नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी है, तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। बाकी दोस्तों परफॉर्मेंस को लेकर दोस्तों ये फ़ोन मुझे ठीक ठाक लगा। अगर आपको परफॉर्मेंस की वजह से ही फ़ोन खरीदना है तो आप दूसरे भी देख सकते हैं, नॉर्मल यूज़ के हिसाब से काफ़ी बढ़िया है। ओवरऑल दोस्तों मुझे ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा पसंद आया, रेट के हिसाब से फीचर्स काफ़ी अच्छे दिए गए हैं। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके दोस्तों आपको vivo T1X कैसा लगा कैसा नहीं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपको इसका कंपैरिजन देखना है किसी और फ़ोन के साथ vivo के या फिर कोई और ब्रांड के, तो वो चीज़ भी कमेंट कर दिएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको पसंद आई तो इसको एक लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं, सब्सक्राइब आपने नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा दोस्तों वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर ज़रूर कर दिएगा व्हाट्सएप और फेसबुक पर।